हेलो तो मैं टीपीटी 2 तक डिस्कस कर चुका हूं और डीपीपी 3 तक का सलूसन बेच चुका हूं और मैं समझ सकता हूं कि आप डीपीपी 3 तक आपको कम्प्लीट सलूसन क्लियर होगा तो तक कंप्लीट क्लियर होगा ठीक है तो अब मैं डिसकस करने जारों कि यह एक वाटसप ग्रूप है जिसमें डिपीटी का पेपर सेंड कर रहा हूं DPP set कर रहा हूं यह दोनों ही TPT और DPT और DPP तो उन सब के लिए हैं जो अंदर 3000 आल इंडिया रहें चाहते हैं एडवांस के अंदर पर TPT इस पेसली उनके लिए अंदर 500 कंदर 500 कंदर रहें चाहते हैं और अगर आप इसको दोनों को कर जाते हों तो तुम वेस्ट कर रहा हूं कि यह जो क्वेश्चन से हैं TPT के हम लोग अपना हम लोग क्या जब मैं कुछिंग में था उस समय अंडर 5 के बच्चों को दिया रहा हूं कि तो हमारे अब कंदिशन से अगर तुम इसको पाना चाहते हो तो तुम इसे यूट्यूब पर भी पा सकते हो जब मैं अप्लोड करूंगा या तुम इसे मेरे वाट्सप ग्रूप पर पा सकते हो ठीक है उसमें एक और में सब्सक्राइब करेंगे मेरे वाट्सप नमबर पर यूट्यूब पर ही मिल जाएगा मैं आपको एड कर लूंगा और यह प्रोवाइड करता रहोगा तो अभी मैं डिस्कस करने जा रहा हूं टीपीटी थ्री अच्छा एक और बात है इन केस कोई भी डाउट हो तो मैं जो मैं बता रहा हूं इसमें कोई भी डाउट हो ऐसा कुछ नहीं कि मैंने वीडियो भीज़े तो मैंसे लाट्सप करो अलग सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो मुझे वाट्सप करो अलग सब्सक्राइब समझ में आया है माउस को प्रपरड़ी एक्स्विंग कर कुए ठीक है ओक्या टीपीटी थी दिसक्राइब जारा हूं क्वेस्चिन नम्बर वन सेंटर अफ मास का क्वेस्टिन वन में त्यारा है क्वेस्टि ए व स्पिर उप मास थाप्समि इस मूज इस मोजे विख व वेलोस्टि इस, व्लेड एट इस इस मूज भी ओप रवला और रवाल से व एलोस्टि एम, दो एंट फिया, विख वाल इस जो प्रपरें पूट थैप्स्विं दो पिर एंग भाल एंग important terms है the Frictionless Wall जभी हम frictionless वाल की बात करते है न जब भी हम प्रिक्शनलेस वाल की बात करते हैं तो जब पारल्टु वाल होता है वह 0 हो जाता है जब वेलोसटी पारल्टु वाल क्या चेज होगा नहीं तो क्या करें यह अंदर वाल है और फ्रिक्शिन लेस वाल है तो इस वाल के पार्लल वेलास्टी यह चेंग राएगी कोफिसेंट आप रेक्टिटूशन की एक्वेश्चन नॉर्मल के डिरेक्शन लगाना होता है वन सेकेंड हो खता है है ओके तो टीपीटी थी हम दो डिसकस कर रहा है क्वेश्चन नमबर वाल तो मैं बता रहा था हूं कि यह जो वाल है इसके परपेंडिकुलर फोर्स लगेगा इंपल्सी फोर्स क्योंकि यह फ्रिक्शन लेस वाल है तो पैरल तो फोर्स आए गानी तो पैर वलासी चेंग नहीं होगी और कोफिसेंट आफ रेक्टिटूशन का इक्वेश्चन्स का इक्वेश्चन्स कामन अधर राला नॉर्मल कौमन नर्मल गेज्चन म मелnova जाता है डी तब फिर इस नॉर्मल का डैरक्शन सक्की जूरूद पढ़ेगी नॉर्मल का डिरक्शन की सब्सकριसको तर होगा है जिए चेंज का डिरेक्षिन होगा कॉमन नॉर्मल भी उसी डिरेक्षिन होगा उस डिरेक्षिन में क्या करेंगे एक क्वेस्टन लिब देंगे आंसर आ जाएगा तो चलिए टककर के पहले की वेलासिटी आप 4i-cap 3j-cap-5k-cap 4i-cap तो यह इनिटियर वेलासिटी है वेक्टर 4i-cap-3j-cap-5k-cap and final velocity का वेक्टर है 223 तो 2i-cap 2j-cap-3k-cap अब पता करेंगे चेंज का डिरेक्षिन के दर चेंज मतलब फाइनस इनिशल घटा तो जब इससे इसे घटा होगेते आएगा minus 2i-cap इसमें से घटा होगेते आएगा minus j-cap इसमें से एक घटा होगेते बनेगा 8k-cap तो this is the direction of normal impact wall तो rest में तो यह जो direction है यह n के direction है माल लिया एन के direction यह direction एन के लॉंग है विलासिटी सपोस्ट कर ऐसे आ रही है इस तरीके से इनिशल विलासिटी अ तो मैं पता करना पड़ेगा velocity of e क्या होता है velocity of separation upon velocity of approach तो velocity of approach पहले निकालते हैं मैं जो पता हो पहले निकालते विलासिटी अप्रोच अगर यह वाला एंगल ठीटा है तो velocity of approach बनेगा भी वन कोस्ट एड़ा बीवन का यह कंप्रेट विवन कोस्ट एड़ा अगर तुम सब्सक्राइब यह नॉर्मल का डारक्षन है और यह इनिशल विलासिट का डारक्षन है दोनों के 20 अगल का है पाई माइनस अटा है इसका मतलब कि अगर इस राक्षन साँ्ट के इन वेक्टेश एन राक्षन और इस रावसन के इन वेक्टेश और इसके वीज कrien अगल पाई मारस के टागो तुम स्क्याल सकते हो न zijn , डाट बीवन so इसके वालु क्या बनेगी? N1 मनेगा V1 into cos of angle between two vectors तो इस vector और इस vector के बीशिंगे लिए pi minus data है यह pi minus data यहालिखेंगे pi minus data इसका मतलब N cap dot V1 रेक्टर की वालु कितनी है minus V1 cos रेटा है अब V1 cos रेटा चीए तो N cap dot V1 आपको निकालना पड़ेगा अच्छा N cap का direction इसी का unit vector बनेगा यूकि चेंज इसे होगी velocity वो impact का direction में होगी तो इसका unit vector कैसे निकाल होगी minus 2 i cap minus j cap plus 8 k cap इस vector का मेंग्टूड वो कितना हैगा 4 और यह 1 बनेगा और यह बनेगा 64 तो 69 आईगी अंदर रूट 69 अब क्या करेंगे n cap dot V cap इसको इसे से dot put करो इसको इससे dot put तो यह 4 से minus 2 का dot put करेंगा minus 8 और 3 का minus j से minus 3 minus 5 का 8 से minus 40 अब हाँ और रूट 69 है अब हाँ अब बात करेंगे वेलास्टी अब सपरेश्टी अब बात करेंगे वेलास्टी अब सपरेश्टी अब यह मानलो ऐसे जा रहा है इपिटी फाइनल वेक्टर है यह फाइनल वेक्टर है यह वाल एंगल मानलो अलफा है मानल लिया अलफा मानले है टेकेंगा तो वेलास्टी अफश्टी अफश्बरेश्ट stretch कि वायलू क्या है इसका इसके साथ डॉट बड़ करदो इसका इधा पॉने तो फी एफ कॉस अब यह नहीं काना है तो फिर इसका इसके साथ डॉट बड़ करदो तो सेम वग अब में से एटा देता हूं है यहां पर भी फाइनल करें तो मैंने का एन कैप की बीशंतर अधिंगल अलंफा यह तब को alf कि यह इस मतलब की एन लो फौक कि वैक्रन की घघलो ही भी को यह कॉस आरफा अब इस वैलुक निकालना है तो क्या करोगे तो इसका इसके साथ बड़क्त इन दोनों का बड़क्त तो ये 2 और ये माइनस 2 माइनस 4 ये 2 और ये माइनस 1 माइनस 2 ये 3 और ये 24 रूट 69 ये क्या हैगा 24 से 6 एटा दो 18 तो ये बन गया 18 लूट 69 अब देखो वेलास्टी क्या होता है वेलास्टी आप सेपरेशन ये हैं 18 अपान 51 बन जाएगा कि यह कि से कटेगा थ्री से कटेगा कि तो 16 माइस सब्सक्राइब कोफी सेंट्राफ रेस्टिवेशन सब्सक्राइब कुछ नहीं को चाना मीची है प्रेशन नमर टू अच्छे एक क्षेशन देखने में वो लग रहा है बट है यह कुछ नहीं है फाइं दे मिनमम वैलु आफ एप सो दर स्लाइडिंग इस्टार्ट बिट्विन बी और सी बी और सी कि बीशन स्लाइडिंग इस्टार्ट कि देखो तो जो भी आपको पढ़ाया गया होगा है कि अधिसें प्रॉलम अंडर सिंगल फोर्स तो एक कॉंसेट्ट बताया गया होगा क्या कि सब्सक्राइए अब किसे क्या करते हैं हर द mister कि मैक्सीय लीप जीता लिए यह इसे यहाँ कि यहाँ पे मैक्सिमेल है कितने चाइँ कि इस टैटिक और यह सामिठी त्स मिसमापद पर यह 10 यह 9 तो 80 बनेगा और केंटी क्या होनेगा 40 बनेगा यह स्टेटिक है यह कानडी है यह 20 कि नीसे 3 है तो 20 और 10 30 30 90 और साथ बनेगा यह 0.2 से 60 बनेगा न वीस और 10 30 22 यहाँ कितना है गा 10 30 40 40 पॉइंट टू 40 पॉइंट टू को मतलो पॉइंट वन है तो 50 बनेगा यहाँ किस्टेटिक केंडिक नीख लो तो 10 20 40 50 50 पॉइंट बनेगा अब अंडर सिंगल फॉर्स क्वेश्चिन था यादा है कि अंडल अंडर सिंगल फॉर्स फॉर्स स्लाइडिंग उस लुवर कॉंटेक्ट पो होती है यह पूरी अंडरलाई अगर नहीं सब्सक्राइब तो अंडर सिंगल फॉर्स के प्लेलिस्ट में जाएगा उसमें अंडर सिंगल फॉर्स प्रॉलम कैसे अंडल करका है वह आपको मेरे यूटुब के चैनल मिल जाएगा वास देख के स्टेड़ी कर लें आपको हर बाग समझने जाए तो सिंगल फ ड्रक करो होता है जहां पे फिक्षुन लाम तेंा मे लिánt फ्रिक्षाण की oportun है झाल सबसे कम लिइंटिंग फिक्षाम नहीं जान एक पहली हुद्न हो हो झी इसका मतलब 10 केजी भ्लॉट नीचे का जो टेंग अटीजीडींता हो तीम का 3 कि यह सबसे पहले साज जाएंगे त्री ब्लॉक प्रॉल्म अलिया इस ताज जाएंगे दस केजी ब्लॉक को चोड़ दो उपर ओले केजी ब्लॉक को एब वाइट बोर्ट पे चलो साल करता है क्रेश्चिन वाटब झाल अजम, ब्लॉक को याटब, वाटब रॉक जाएंगे 80 40 1960 यहां पर 80 40 90 60 80 40 question में क्या रहा है कि minimum F so that sliding start between B and C इस F की minimum value तक B और C में sliding शुरो हो जाए तो पहली sliding यहां होगी तो इन में हमनों के से साथ करता है पहली यहां होगी तो तीनों साथ साथ जाएंगे उसके बाद दूसरी पर दूसरी होगी उसके बाद अगर इस फोर्स मड़ा होगी तो तीसरी तीसरी तो यहां और दूसरी यहां कि क्या किया जाए उन्हेंने और लेड़ी कहा रखा है कि 20 में sliding हो जाए तो पहली sliding यहां तो करवाना ही है तो मानी नो कि हम प्रूफज़ करचिन के पहली प्रूफ यहां है ज स्कछन हो अस दूसरी लिएंग यहां कि और इसकोगत उसेशन के अडिया कि है तो कही आप पड़े लो कि दूसेटीग यहां हो और यह पर सलै नहीं है और वहां का friction को verify कर लो यहां का static friction अगर आपने लिम्टिंग से कम है तब ठीक है पहली यहां होगी दूसरी यहां और यह कुछ रहा था उस समय फैल हो गया तो तो आपको क्या करना पड़ेगा पहली यहां पर दूसरी यहां पर तीसरी यहां पर इसका मतलब उस F की केस में ज अब पढ़ा चुका हो तो इसलिए मैं ऐसे बोले जा रहां हो कि मात तुम्हीं ज्यादा डीटल जानना आ इस कॉंसरेट को क्या करना पड़ेगा तो फ्रिक्षन के प्लेएलिस्त में जाए ने मेरे यूट्यूब के प्लेएलिस्त में फ्रिक्षन में जाएए अ को आप उसको देख लिए आपको एक एक बात क्लिरली सुखना है तो चलो मैं उसका यूज कर रहा हूं एजमसें नहीं कि बीज और सी के बीच में स्लाइडिंग होगी और यह और भी एक साथ है इस कि केस में जब ओडियाु कर भाँ कर रहा होगा तो इतो व् Secret and मिन म में व्र्ण आप लुगे यहां स्लाइडिंग हो जाया इसका मितलब इसका इस स्वेम होना चेव है है यहां स्लाइडिंग और यहां होने की हिस्थी में है और नों के सब्राइड MedalCC Hi नापर देट इस नाइटी तो सी के बिडी बनाएंगे उपर एक 90 तो 90 अगे भी खादा अब बाटम पर स्लिपिंग हो रही है अल्यडी पहले अहीं पुई थी तो 40 इस पर लिखिंग एक बराबर है तो 90 माइनस 40 बराबर मास इंट्वर सिक्राइशन इस एक वलू क्या भी फाइब अब 20 केजी और 10 केजी एक सिस्टम मांग बेटर मांग इस से इसकी इसकी बीच का फ्रिक्शन इंट्रोंक तर सिगा पजाएगा दोनों कैसे सम बराबर ही यहा और यहां फ्रिक्शन 90 है एक माइनस 90 वर वर टोटल मास 10 और 20 30 एक एक बीच्ट और इक सो पचास दो से चालिज वर्ट इसको बेरिफाइब करना पर यहां ता रिक्वाइट फ्रिक्शन इस मैक्सिम से कमाना चाहिए इस एक यह बीडिवन आते हैं कि दिखिए एस बराबर में कितना तेंट एक इसलरेशन क्या है फाइप फाइब एफ ब्लॉक्पे फ्रिक्शन बराबर मास एक का इसलरेशन 50 पर चाहिए जैन यहां का स्थेटिक वैलों जाटिटिक कम है इसका मतलब जो आपने सॉल्विया सब्सक्राइब इसमों क्या रह होगा कि तीनों ब्लॉक एक साथ जार होंगे लिकन एक एफ एड़ी से जटा होना चीए जब ये एफ इस एटी से ज्यादा होगा तो तो यह एचलरेशन एक साथ हो जाएगा और इसका एसलेरचन इस से ज्यादा हो सिस्टम हो जा रहा है अभी सैफ को और बढ़ा गई एक सर्टन वैल हो आगी जब यहां भी सिल्पिंग हो जाएगे फिर इन दोनों के बीचे कॉंटेक्ट कर जाए तब यह तेज वार रहा होगा यह तो सबसे तेज कॉन भूफ कर रहा होगा फाइनली यह कि उसके बाद यह उसके बाद है और मिनुम में अपके केस में ताकि इसके इसके से लड़ी हो जाए तासर इस तो फोटी बहुत ज़्याद कर गया इतनी ज़रूत नहीं थी आप सिरुवात में देख के समझ जाए तो कोईस्टन बहुत अच्छा है इस इतना बूल गया तुम क्वेश्चिन नमबर थार्ड पर आते हैं थार्ड कर राया है कि अब ब्रीक इस गिवन ए इनिश्यल इस्पीड फाइट पर सेकेंड अपन इंक्लाइन प्लेन अट अंगल 30 डिगरी फाम हर्सेंट तुम कोफिसेंट अ फ्रिक्शन इसम्यू आफ्टर 0.5 सेकंड हाव फार थार्ट डिगरी यह इनिश्यल पोजिशन एक ब्लॉक को मैंने आसे प्रजक्ट कर दिया कि फाइट पर सेकेंड से मू की वेलव है रूट 3 अपन 12 आफ्टर 0.5 सेकंड कराए टी ब्राबर 0.5 सेकंड पर बताएं यह ब्लॉक इस ओरिजिनल पोजिशन से कितने दूरी बहुँआ तो पहले अब ब्लॉक उपर जाएगा फिर नीचे आगे तो देखना पड़ेगा इंट्रवल को पहले कितने समय तक उपर जाएगा यह भी तो चेक करना पड़ेगा कि अपके तो अपवर्ड जरने की बात करेंगे जब ब्लॉक उपर जाएगा तो एसल्रेशन नीचे करोगा अवह ऐसलेसन कितना होता है जी साइन ठेटा प्लस मुजी कॉस एड़ा होता है याद करो जब लॉब उपर जाएगा तो एम जी साइन टाइब भी नीचे अब फिक्शन भी नीचे तो मास रिवाइट कर विद वैड़ो इतनी है जाएगे प्लस मिजी थर्टी टू है साइन थीटा इस वन बाइटू यू कितना है रूट थ्री वाइट वैड अगिन जी कितना है थर्टी टू कॉस इड़ा थर्टी रूट थी वैट टू आएगा अब देखें यह थ्री कट्टा में से कट करेंगे तीन चुक को बारा चार बनाएगा चार दूनी आठ बत्तिस काल्कुलेसन तुमें चेक करना प अब तहीस अरीच वह तो घुट ईस्ट सब्साइट रिच नहीं टार्वरट जर्नेट परीज्ड णावर्ट जर्नी में जब वर ब्लॉक मीच़ कुलारा ओगा तो एक्स एक्सलारेश्ट में अरीचिं अ गिटा अह प्रक्डइच्ण उन यह जी वालता है अटिन की टानीच पूरा पूरा 4 है नहीं तो इसका मतलब कि जब ब्लॉक उपर जाएगा उसके बाद निचे एगा तो एसरसन 12 कहोगा जब ब्लॉक उपर जागा तो एसरसन 12 कहोगा अगर फाइनल बेलासिटी जीरो होगी कि इनिचल वेलासिटी 5 निचल वेलासिटी 5-80 एसरसन 122 टीवन टाइम कितना रहा पाइब वाइट वन ते हैं वन वाइब फॉर इसए कितना डिश्टेंस से कभर करेगा यह दिश्टेंस अगर एस है एक्सवन है X मालनो, कितना अदिशन कामर करें So, final loss is 0 का स्क्वेर, initial क्या है, 5 का स्क्वेर, 25 Minus 2A into displacement X V का स्क्वेर, minus 2AX, X दोल क्या है 5G by 2 into 20 5 by 8 इतना तूरी कामर करें इतने सेक्ड ये कितना, 0.25 है, न? तो 0.5 सेकेंड है अब 0.25 जाने भी खतम हुआ, तो कितना टाइम डाउन्रोड जरनी के लिए बचा हुआ टाइम है अगें 0.25 बचा हुआ है, तो 1 अपान 4 और बचा हुआ है तो कितना दूरी और नीचे कवर करेंगा, और मालनो, X दूरी कवर किया हुआ है, तो क्या करोगे, S पराव, UT प्लस हाफ के स्क्वर, S, U कितना है, 0, इनिचल प्लस्टी, 0, हाफ ये कितना है, 12, इनिचल, इनिचल, T, 1 अपान 4 के स्क्वर, 1 अपान 6 है, तो कितना दूरी ये बचा होगा, लिखा हो, तो कितना है, सब्टरेक कर तो, 5 भाइ 8 में से, 3 भाइ 8, फेरी पान 4 स्क्वर, प्लस्टी, 2 अपान 4 में, 1 भाइ 8, 2 अपान 4 में, इनिचल प्लस्ट प्लस्टी, 1 भाइ 4 में, कुछिन प्लस्टा, डिखें ऐस तो कितना प्लस्टग इडीर, there is a disk of mass capital M and radius R is rest on the perpendicular bisector of the line segment of two moving disks smaller and smaller the two moving disks collide totally elastically with the third one hei elastically sita karra how he rest me there is no friction between the realm of the risk ratio of the internet then following options I mean friction is coming up the initial force looking at it jubi forces in your common normal logon at the center space impact common normal okay so I'll solve question before whiteboard again झाल झाल यह तक कर के बैए कर और कह रहांगा कैपीटल आपकेशोश फ्माल यह थी तरी मतला इसका मास इसका मास का से आँए और यह रहाइस्ट में इसकी श्पीड क्या भी है और यह इनिशली रेस्ट बशाए तककर एलास्टिक है और यह सर्फिस प्रेक्शन लेश है तो को भी फॉर्स यह तो आए गर ही यह तो आए गर सब्सक्राइब थे यह क्या करते हैं इसको इसको मिला दो अच्छा यह विला अच्छा यह वला एंगल 6 डिग्री है यह अगल के आएगा 30 डिग्री अच्छा यह पूरा 60 अगल के आएगा 30 डिग्री यह अगी इस भी के दो कमणड़ बनेंगे एक कमणड़ बनेगा यह जो कमणड़ बनेगा यह जो कमणड़ बनेगा इस वी रूट थी बनेगा बनेगा यह पाले कंडिय्शन इसका यह ही कंडिशन इसका भी होगा यह है इसका बनेगा यह वाला बनेगा मतलब इस एंगल is 30 degree and this angle is 60 degree कि अगेन होजेंटल सेंगर ली क्या है 30 degree है तो कुछ निया हिम्मत रख रहा हो तो तुमको भी एह करना है इसमेट्यों और यह रेस्ट में पंपारा करके बाद कि यह एसी हे इस के यह आई साधर में च्मिघन करके बाद का यह एसे लगए नियुम्न कि छुट है क्या हूं यह जोगे इस वालगा यह जो फिर रहे हो प्लішक रहें टखकर के बाद यह Juby तो यह- वैलासिटी है यह चेंज होके वेटा होगी जटेशन सित्रीछ hierarch यही चीज इस वाली भी भी होगा कि इसकी एलांग वाली जो वेलास्टी होगी सिमेट्री से भीट हो जाएगी अब पर्पिंडिकल रोला अब भी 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 वाइट हो रहेगे ठीक क्या करेंगे एई उस करेंगे मोमेंटम कांजर्वेसन शिस्टम को इसका म मंटम शिस्टम को होडेंटर डारचिन अबद्म एब बसन सब्सक्राइब भी जा रहा थे बीचो रहेंचर हो तो टोटल मोमेंटम निशनुरा ने 2M x V, इसका M x V, इसका M x V, इसका M x V, इसका 0, M V plus M V, 2M V, system momentum, equals to final momentum system, final momentum system, इसके पास आएगा, मास 3M, इसका रिखा भी, 3M x V1 plus, अब बात करेंगे हम लोग, final momentum, इस एंगल खाल पना बड़ा, यह तो 60 degree है, 60, और यह 30 degree है, इसका 3M V1, यहांसे V by 2 cos 60 हैगा, क्या लिक होगे, M x V by 2 cos 60 degree, और यह जो V2 है, उसका cos 30 है, एंगल 30 है, 30 है, तो V2 cos 30 वनेगा, that is V2 cos 30 degree, अच्छा, इसका भी न, वही बनेगा, इसका momentum, इस रर्क्सम का ही होगे से लिक्टर से, क्योंकि V2 का, यह 30 degree है, यह 30 degree है, तो V2 cos 30 वनेगा, और यह 60 है, तो V by 2 cos 60 वनेगा, यही बनेगा, दबल कर लेगा, यहां से 2V की वैलू बनेगी, 3V1, अच्छा यह बताओ, यह 2 इस 2 को कट करेगा, अच्छा भी वाइट्यू में कर लेगा, और यह क्या है, यह रूट 3 वाइट्यू है, से 2 से 2 कटेगा, यह बनेगा, रूट 3 V2, यह बनेगा दूनि चार यह से एग्या, 3 V2, तर यह बनेगा, यह बनेगा, बनेगा, यह बनेगा, यह बड़ा सा प्लस लगा देगा, यह बनेगा, अब दिखेंगे इक के एक्वेश्चन इलास्टी को रीज है में वन बद बारवर वेलास्टी अब सेप्रेशन डिवाइड वेलास्टी आप्रोच अप्रोच निकाल लेते हैं आसानी से सिंगलेंगें अच्छा ये रेस्ट में था तो इधर कामो नॉर्मल है ना इस रेक्षिन में यह कितने सा आ रहा है भी रूट्स के वाई टू से आ रहा है यही अप्रोच है उपर लिखेंगे सेपरेशन, वेलासी अपरेशन सेपरेशन यहां साएगा इवन एंगल क्या है यह इंगल क्या है तो इवन का कॉस्ट एंगल इंपक्त ऐसे लगेगा ना तो इवन कॉस्ट 30 टिकली और यह भी टू है ना इधर तो सब्रेक कर रहा है तो मायनस वीटू तो वीवन कॉस्ट 30 दूर्द सब्स प्लस आएगा अगल पास जारा तो मायनस इससे एक्वेशन बने तुमारा अब मैं सबको हटा जो एग बार यहां से बनेगा भी रूट 3 वाइटू बराबर वीवन रूट 3 वाइटू मायनस वीटू तो यहां से भी क्वस्ट बनेगा इसे डिवाइट करगो बनेगा वीवन तूबाई रूट 3 वीटू बटो अब यह दो एक्वेशन ने दो अनूर है सौल करोगा अंसर क्या करेंगा इससे थ्री से थी हटा दो प्रेल है इस से थी का टम अटा और प्रेल है वन बाइट त्री बन जाएगा अब इस एक्वेशन को इस में जोड दें तो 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 यहां जाएगा जब इसको इसमें जोड़ोगे तो इससी एक इसलिए चला गया बठांसर है तो टूबी भाई थ्री अगर तुम कल्कृसन चिक की होगे तो बड़े वाले ब्लॉक की वेलोस्टी थी टूबी भाई थ्री तो उसमें उप्सें में देख लो आफ्टर को लीजन डवलास्टी अफ दॉब्लॉक्ट की पता करने है तो क्या करेंगे आप जो निकाले थे दूसरा व्ला वेलोट काल ली थी अंडरूट करके पर पुद्न को सबती कि अने कुछ भीन कुछ माना था तो ही इस फिर इसकी क्या है मोग est इसका स्क्वेर प्रस इसका स्क्वेर कर दोड कर दीजिए आंसर चाहिए बस इसकी वेलस्टी बन गए ठेक है आपके नेट चला गया था इसके वैसे यह बाढ़ कर रहा है कि आफ्टर दो को लिजन टू डिस का आफ मास्या मूव पर फिंट टू दियर इनीशल व्लॉस्टे यह कैसे तो पता है यह यह एंगल था दिस एंगल इस थर्टी डिगरी अब देखना है कि इसे में और इसमें एंगल कितने का तो क्या करेंगे है कि यह वाली से वेलास्टी थी भी ऐसे दाना तो भी का कॉस्ट थट्टी बना था तो भी वना यह था असाइन थट्टी वाला कि यह वाला भी वैट्टो था कि दोनों पर उनकों जा रहे हैं कैसे चकर यह तो रिजल्टेंट निकालें संसरों इस बीवन के वलू पता करके इसके वेलास्टी का रिजल्टेंट निकालों और इसके वेलास्टी का रिजल्टेंट निकालों और जेंटल से धोनों के एंगल निकालों आंसे देने खिए पता निम्न कर देता है तेज़े दिखो बताता हूं कैसे निकाले यह वी अगल कैसे आगा horizontal B1 Cos30 plus B2 Cos60 यह B2 Cos60 B1 Cos30 और वर्टिकल कैसे निकाले घिए वन साइन थर्टी माइनस वीवाइट टू साइन सेस्ट आगया ये भी ये वी एक्स है तो कोई पूछे कि होर्जेंटल सेंगल कितना इसकी होर्जेंटल सेंगल इस्टेटा तो त्रेंटेटा किसे आएगा ठीटा व्रीच ग्रिपण एंगल से जब इसका पता सब गया कि कि ये वाली horizontal से किस से angle पे है और इसका पतासर कि ये होला horizontal से किस अंगल पे है तो क्या दोनों की बीच के इंगल में है निकल हो टीक है तो तो ये पाट भी हो गया? after collision the disc curve mass and move 45 इस इस से समय गालूना तो अगर ये ऐसे जाकर इधर 45 से जा रहा तो नीचे वालों इधर जाएगा तो इधर 45 से जाएगा तो दोने में नाइटी नहीं जाएगा यह बताता हूं चलो ठीक है वाद समय दो बताता हूं हमने इसकी वालों कितने गल थे तो भी वाई थी तो आई था बड़े वाले अब लगा देंगे मोमेंटम है क्या कि क्या अवह से लिक्तन लिखे था मोमेंटम से चल गया था इस प्रताओं बताता हूं अभी समने आज लाए देखना है कि देखो है हमने इसे अल्छा मोमेंटम ने करिशा था मोमेंटम दरुशन इसका 2x M into V इसका M into V तो 2m भी लिखेत जियात करो अब बड़े वाले की 0 था बात में बड़े वाले का 3m into V1 आया था क्योंकि मांस 3m है था एंड प्लस m into इसका हमने क्या लिख या था इसका इसका आया का भी 1 cos 30 बी वन कॉस्स 30 डिग्री और भी वाई टू कॉस्स 60 और तुम यह दा रहा इसका ट्वाइस आया था बी वन कॉस्स 30 अग्री एम सेम घ्राइड और हमारा जो भी वन था इसको तर्मिवाई लिख्या था इसको बी टू लिख्या था आपने साथ बसला बड़े वाले का बीटु गाया सब इंटर्रेक्शन जाने का प्रावलम है बीटु आया था हमारा 2by तो उठा के प्लिस करो देशा कि मने का 2b और 3b2 है नो तो या पे 3b2 लगाओगे तो 2b बने गाया प्लस यह है twice यह b1 है b1 तो यह ही था नो b1 कॉस्स है टो यह था b1 रूट 3 by 2 b1 by 2 b4 बनेगा यह 2 से 2 कटेगा यह भी से कैंसल हो जाएगा ओक्या इससे क्या प्रूफ हुआ इससे प्रूफ होता है कि जो b1 की वैलू होगी माइनस इसको इदर बेजो तो 2b आपा 4 रूट 3 2b आपान 4 रूट 3 तो माइनस भी आपन 2 रूट 3 आएगा भीवन यह भीवन आएगा सही है आप क्या पुछा था उसमें विलास्टी आप स्वाल है इसकी विलास्टी पूछा तो भीवन इस्क्वेर प्लस भीवाई फॉर के इसपर बनेंगे पूछा एगा इस्क्वेरींग करो कि बनेगा भी स्क्वेर आपान स्क्वेरींग करोगे तो 4 2 3 2 बनेगा यह भी स्क्वेर भी 4 तो 3 यह हमल्डी प्राइग करो 3 यहां कर दो 4 by 12 और भी बाई रूट 3 बनेगा ठीक है भी बाई रूट 3 अब यह चेक कर लो कि यह वैलू निकाल लेते हैं अब वैलू प्रेस करके एंगल की तो बीवन कितना है बीवन है कितना बीवाई निकाल लेते हैं पहले एगाल कितना पुरी दिवाई लेकर इवन कितना एवन है कि माइनस दिया रूटष रूटशी औंसाइं थर्टी फॉल्टी रूटशी और साइन थर्टी वन वैटो माइननस दिया टू रूटध रवाई चुटर थेवें अब रूट 3 यहां भी है रूट 3 यांग मिल्टिपाइब करते हैं तो यह माइनस भी है यह माइनस थ्री भी है मैंने का माइनस फॉर भी अपान फॉर रूट 3 अब माइनस भी रूट 2 वनेगा यह वाई की वैवाई वैव्य वैलो इतनी में गया और यह सिसमरे सपर छिए इसरे स्पारिखे यह वह अब यह निका आ लुट कि अ भी एक्स वी वन कितने है मिनस भी भाई तू रूट 3 अस कास्थ रूट 3 वाई टू यह क्या बनेगा वन आपान टू भी बाइफ फॉर बनेगा तो यह कितना है गरूर त्री रूर्ट थी माइनस भी बाइफ फॉर बैफ इस जरो पी एक से जरो इसको मितलब हो गया कि यह जो पार्टिकल है यह वाली वेलास्टी बस रही कि यह यहां कि यह आप आपये समाझे होंगे कि कि जब तक्कर लग रहा है न तो टक्कर के बाद मो कि यह एसा है यह ऐसे जा रहा हूं तो टक्कर के पहले टकर के बाद यह वाला ऐसे जा रहा है और यह वाला ऐसे बाग bear कि इसकी मैं कि य क्राश्टी थी इसकी भी वहाइइ 2 है कितने व्हाइश्टी एल好吃 in का शें Memphis विवाई रूट सिया राकल गोई शब वाई रूट थी पिजा रहा है ठीक है अप्संट चिक करें पहला अपसट अफ्र गोलीजिन अप्रुड इस मास्या मुव पर पिंगा तो धर इसले लॉस्ट यस यापाट करेक्ट आस बीपाट गलत करहा है थीपाट सही अधीपाट सि किसे अचारिया question 5 5 को इसका मैं आपको लिंक वैरशनगों दिस्क्रिप्सन मॉप्स जैक कर लिए question 5 को लिए autistic依ा इसमान बॉक्सन और ऐसीम नमर्य अब्लबल इसमिंड सेमिंड का बीच्रेटम बोकस में आवलेबल है तो घुटके जाए डिस्का सिएव दो कर आबल मायव उंने फिफ फ्फैयंग चिम्नी बहुती अच्छा प्रोल्म है ते के इसका भी लिंक डिस्क्रिपशन बॉक्स में नोहत्रों 910 11 ऑफ कीज़ेगा 12 का भी लिंक है 13 का भी लिंक है 14 का भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बट यह जो है ना question number 12 यह जब मैंने last के last यह discuss किया था तो एक बहुत अच्छा question है concept बीच में तो उस जो वीडियो प्ले हो रहा होगा तो उसमें उसकी comment जरू पढ़िएगा comment जरू पढ़िएगा comment फाइनली क्वच्चे ने उसमें comment करकर रखा बहुत अच्छा comment किया तो मैंनो उस प्यास बोला है तो उसकी अनल्सिस देखने बहुत जरूरी है आप वीडियो पूरा को पूरा वेखो साथ में इभी आपको देखना जरूरी है कि comment करा है को देखना जरूरी है कि आपको बाताएगा कि स्टेटिक फ्रिक्शंत कवेक्ट कर रहा है क्यानटी कप कर रहा है कि ढीटी इंटरबल से कम पर हैं कि ज्याधा पर है था इसको बताता हूँ 15 में का रहा एक कर रहे ले सले इसका रडियस हार है अंगुलर वेलोसिटी अमेगा रडियस 5 मेटर है अंगुलर वेलोसिटी 2 रडियन पर सिकेल है a person is rotating cycle tyre with the angular speed omega as shown in the figure स्प्लैशे स्मर्ट फाम दे रिम अब टायर अब दे रेडियस और इस्पीनिंग एट इस्पीड आफ भी स्क्वेर इस गटन्जी यार नेग्लेक्टिंग दे रिजिस्टेंस अब दे आर्क इवलू फाइफ होने का इतना है तो घश्टेंस पूछ रहा है और यह जो दूरी है यहां से लेकिए यहां से लेकिए यहां तक दूरी 15 बाइफ ओर है अगर वेल में मड लगावा चाहरो तो अगर वेल घुम रहा है तो जो मड है वो मैक्सम में है तक जाएगा ग्राउंस है एंगर्मीं बई मड बड पार्टिक्ल फार्थ एंटल फार्टeंटवर्ड फार्थ एंटल फार्थ जाने के लिए यह पार्टिकल इस इसम्सको हर्जेंटर से इंगल कितना होगा एक सब्सक्राइब कि मैंसे लिए इसके लिए क्या किया है माल लिया कि यहां से थीटा इंगल पिज़ बड़ पाइट के लोगा ना कि यहां से ठीटा एंगल पर मट बाड़ के लोगा यहां पर कि मट बाड़ के लोगा तो यह सर्फिस को छोड़ता है कि फिर यह मैक्सिम हाइट पूर्जिक्टाइड मोसन बनाएगा कि ऐसे उसके बाद यह ग्राउंड पर आएगा हूँ है तो यह एंगल अगर थीटा है तो भी स्काषिन प्रीडियाह वे हुए विछ कि उपां की ठीटा है लिए क्व अल्यूरि है यह प्लम् son तो यह जो हाईट आई हिए इस यह हाईट यह हाइट अगर है तो इसकी बोलो क्या आगी मैक्सिम हाइट का फामुला यू स्क्वेर sin square theta U square sin square theta upon 2G तो यहां से h क्यों लो क्या अगी? R square omega square cos square theta divided by 2G तो ground level से height h कितना होगा? यहां से इसकी height कितना होगा? maximum height वो पुड़ा यहां से यहां तर जोड़ होगा न, ती दुरी क्या है? 15 by 4 Plus यहां सिले के यहां तकी दूरी यह दूरी कितनी होगी यह R है थिसमें R fim दो पर जैसे अगर यह R है यह क्या है एकorr Sin Theta R Sin Theta R Sin Theta ओके तो यह दूरी निकाल लिए 15X4 यह है R यह बने एकर R Sin Theta यह R Sin Theta फिरीवल हाइट H और इसमें जोड़ दो लेकिन ये जो H है वो तो ठीटा के फंसन में है ठीटा चेंज करोगे H चेंज होगा तो अगर H को मैक्सिमाइज करना है तो इसका डिफ्रेंसियेशन जीरो होना चाहिए अगर आप H को मैक्सिमाइज करना चाहते हो तो इसका डिफ्रेंसियेशन जीरो करता हो that is 0 is equal to theta क्रिफ्रेंस तो DH upon theta is 0 तो E0 मनेगा EV0 आगा इसका R cos theta sin का यहाँ साथागा R square omega square upon 2 G and cos square theta is 2 cos theta and again cos का minus sin theta minus sin अब R से R कटेगा, एक कॉस इसको कट कर दो, 2 से 2 कटेगा, अब ये 1 बनेगा, ये बनेगा R ओमेगा स्क्वेर, साइन ठीटा आपान जी बनेगा, तो यहाँ से साइन ठीटा की जो बहलो आईगे, आर, ओमेगा स्क्वेर अपान जी, अब फेस्चिन में R 5 है, ओमेगा 2 के बराबने, तो 2 का मतलो 4, स्क्वेर बनेगा, जी 10, बंट हपन, इला थो, गेगे, अब साइन ठीटा मनेगा, जी बनेगा, गा अपान आपान अपान आपन अपान गावान, टीगे, जी अपानार मेंगा स्केर वैलू प्लेस कर देगा आएगा वाना पांटू दिसमेंस ठीटा इस 30 दिग्री तो होरिजन्टल से जो एंगल बन रहोगा उजब 30 बना रहोगा उस वग जो मट पाट की निकल रहोगा उसी की हाइट इस ग्राउंट से सबसे जाधा रहोगा एंगल इस 30 दिग्री तो अप्सण इस दिपाट एन वेलासिटी अफ मट पाट की राट माक्सिम हाइट तो अचा वेलासिटी यह होगी मैकसिम हाइट की तो दिस इस भी एक्सेर्ट इस आर ओमेगा यह आर ओमेगा है, अर्दनिकल कॉंपनेट, तो आर ओमेगा कॉस आफ नाइंचे मिटा, that is sin theta तो आर ओमेगा, ठीटा 30 लिए आया है, solve करके, तो sin 30, place करेंगा थाप बन जाएगा आर है, 5 ओमेगा 2, 5 तो 10 अपान्टू, that is 5 5, maximum height attained by mud particle, यह निकालना है, कुछ नि, क्या करोगता है, इदो 30 है न, उसको ठाकेस में रख दो, इसको ठाकेस में रख दो, और आर ओमेगा की वालू, place कर दो, पूरा जोड दो, आगे है एच की बना, इसको calculate करने के बाद, इसकी वालू आगी 15, इसको simplify करो कि वालू आगी 15, इसके बार, इसके बार, क्वेशन लूट आनि, इसमें कuroय की थे ढद, बॐस्द नी प्तरमना, इसमें की वालू आख इसको डिॉ सबर दो, नेख मॉलिक्ण डिवक्ण रिक्जेटिकन 180, इसमें की रख आगै की शीं के वालू, अल्य जारीट ग।, कि वालू अजन शीन ग् एक्स्टर्नल फोर्स बाहर से कोई भी फोर्स नहीं है विद्धर कॉंसेंट वेलास्टी बीनोट से जा रहा है अब मास्यम के ब्राइब मास्यम नॉट है तो चेंज अमोसन अरप्षन जेट इंजन स्विच रहा है इसके पर्पेंडिकुलर अरप्षन में वो रिलेटिव इसकोड यू से गास को एजक्क कर रहा है कि अधीर जा रहा है इसको डार्फिन चैंज करने हुच आता है इधर जाना चाहता है तो ग्राइस को उपर फिके कर नहीं पढ़ित जब वो ग्राइस को उपर व्लास्टी अधर आईगी तो रिजल्टेंट जाने अधर आएस तैसे भागेगा with respect to constitute the passive directed right angle to the specific motion the body important right angle the engine is shut down when mass of space ship decreases to m through what angle alpha did the motion direction of space c divided due to the jet engine operation m2 value m0 upon e is involved in m2 value m0 upon e u kis ke varabar 50 kis ke varabar b0 kis ke varabar 10 so this perpendicular velocity kab tak nikalti hai jab tak ki iska mass m0 upon e nigh hojata karek batik kitna angle jay space c rotate karga radian fine angle in radian did the motion of space c deviated from original direction okay i chai itana to confirm kya ki agar ejection yi perpendicular ho raha hai perpendicular ho raha hai to force yi space c ke perpendicular laghiya agar perpendicular laghi ga to yi velocity change nai yi speed kabhi nahi change na wali only direction tm okay मालनों अब विलासिटी अगर इत्थरश इदर लगो पहले आएस था इस साथा यह बर्यों यह था और यह एसी गूमते वे ऐसी के इसाय पैइम पर यह लो सिसे गूसिग एंगा ऴी थिल्क अलए अनुथए यहां ब्ल Ultra gen security यादिया में या नदिखविया अब यह व्लास्टी भी-0 की तो बराबर है एक किसी ड़े पे अं और होर्जेंडल से इसके एंगल क्या होगा है टीटा होगा है ये किसी कि किसी टीटों के कोष्ञेंटल येंगल अग्ले डीटुट तयाम ये test अग्ले डीटी टॉइम में परिप्रविकलर्ट करता है अगर वेलासिटी इंहां फे ऐसे हैं तो अब ईक्तों ऐसे करेगा आ ठीटें करेगा by झास्की जेक्सव में तो वेलास्टी में हलका से आपको चेंज हुआ ऐसे और आगा इनगार्ट हिए और अग्यार्ट चेंज कर गया और रहा दो तो वेलास्टी स्विस्ते अंगल फूंगे हैं गीजिक की ऊप्रूज़ी तो निकालना पूंगा लेगा तो यह जो है बीनौट है यह भी नाट है, अब 20 के अंगल का अधिए थीड़ा, तो चेंग अगल का अधिए बना, इधर होगे तो चेंग अधिए बना, अब इस चेंग कर दिखाना पोगा, क्या करों, यहां से परपेंट्बर ट्रॉव करता हूं, इंगल का अगल धीड़ा यू, बीद थीड़ा यू बनेगा तो अगर ये विखतर है ये विखतर ग्रफ ऐट दीवेड दीडीड चेंजें व्लोस्टी वेक्टर वो कितना आएगा अगर ये पीनोट लेंथ ये विजी नॉर्ट के बराबर है और यह एंगल d theta by 2 है तो आधा लेंगते आगा आधा लेंगते आगा दी नाट sin d theta by 2 यह बनेगा ठीक है और इसके वैसे भी यह बना आधा लेंगते ही आगा तो टोटल यहां से जो मैने चेंजिर वेलासिटी निकाली इस पार्टिकल की उबन गेती यह तो मोंटम मद चेंज कितना हो ओओ वाट इस चेंज इन मोंटम यह इस मास मास मानलो इसका से मास इंटो चेंज इन वेलासिटी इस नहीं है तो भी नाट साइन जीटी आवाइट मिए बट्वी इंच इन इस अब पहुत ही स्मॉल तुम इसको किया लिसकते हैं इसको साइन बीटीटा पो अप्रोक्समेट लीचिट लिसकते हैं तो यह तू से टू कटका देखा और बी नाल्ट इन्टू दी ठीटा बहुत है अप्रोक्सिमेट से क्योंकि डीटा बहुत इसमान है और साइन धीटा इस अप्रोक्सिमेट दीटा अरे बिल्कुली किसे अच्छ बता हूँ यह जो गैस बहार को निकल रही इस तुड यू से वो थ्रस्ट फॉर्स हो गाएगी अगली टीटाइम इडियमास भाहर निकले कापी रही है इसको इस विद्र भेर जो यह क्या बन गया यूद्यम अच्छ यह इंपाल्स है आफकोर्स चेंज अट वांटम अनुटम चैंज यह मोंटम चैंज यह मोंटम चैंज बराबर है उठा के बालू रगत बराबर करों दोने इकवेट करो त्यास बनेगा एंब दीटीटा बराबर शम्यू अबयर्ण दीटा पर अब यू यू दीए अ त्यास बनेगा दीटीटा अब दीएम अपान अन नाव इन्टरोगेशन जब ठीटा की वालू 0 थी तो उसका माज क्या था m0 था और ठीटा ठीटा पे वालू क्या हो गया है तो यहां से क्या आएगा यहां से आएगा इंट्रिगट करके दीनौट इंटू ठीटा बराबड़ यू इवने का लन एंट्ट एम अपान आपन अपन और देखो मास घट रहा है तो एक शी तेमी थार प्रताए कैसे है ये तो इंग्रीज करना है प्लस से भी प्लस मार्स करद रहा है और एक माने साइज देमी यूस करना प्लेगा मैंअ ठीक विए हाला कि नहीं करो तो मैं इक इस आउट सो काम से लाना प्लेगा यू, यू रहने तो, यू कितना है, 50 है ना, 50 रहने, यह है LN M upon M0, तो M upon M0 आएगा बना पागी, तो यह नहीं का LN 1 upon E, it is minus LN, लेनी इस 1, अब यह नाट किसको राबर है, 10, तो 10 into theta, बराबर 50, तो what is theta, it is 5, तो approximate 5, है is 5, the value is 5, तो यह गिए, Q14, 99 प्यारा, भP практиकर जारा strengthen to move on a smooth spherical surface of radius r, इस जार किसיל E was already from a point at the lift अब दे सेंटर सो देट एंग्लर वेलोट सी एक्सेस इतना है फाइंड दो मैक्सियूम डेप्ट जेट बिलो दे लेबल अब दे सेंटर अप्रोक्सिमेट लिए एक बाल है अगर उसमें बहुत तीरा प्रजेक्ट करें तो एसे घुमते हो आएगा और फिर वो उसी सेंस में रखते वे उपर जाएगा इसका मोसा इसी तरीका सो अगर आपने इसे प्रजेक्ट कर दिया तो यून बीचे और फिर उसार जेंटर लेवल प्रानिक वार फिर उपर आएगा मैं देज जाएग बिरुर। तो बैल मनों सॉल टरते हैं रिषकी अनर्सिस कर लेगा क्या हो रहा है व्यूर्जिन के सब्सक्राइव और 19 यहां पर पार्ट के लिए जिसका मास है मैं और आपने इसका वेलास्टी एंगलर वेलास्टी में गादी है थे शिवेलास्टी होगी और है धी स्वेलास्टी प्लक अग्यार वेल गव्योराष दो साथ फिस्वियर प्लव यहां प्याता इस्विदर्능 प्लाड के cie साथ खा कि टीक अट्व भालत्स लेए अलाग में वेलाष्ट तेक है। फॉइल तो कि आणी पार्ट पे नीचे को अंभा तक जाएता हो कि जब तक इस पार्टकिल के पास नीचे याद वावस्ट्वेख भी कि जब तक तक कि पास आपने अख आंधता है कि जब जहां पेगदम बॉटम पर जाएगा वहां फिर उपा जाएगा प्यूंकि अगर नीचे को लगतार बढ़ती रहे बढ़ती रहे इसे पता क्यों होगा कॉमस से क्यों सब्सक्राइब ना बट आवी कॉमस से बढ़ता था है इसमें होगा कि पहले हो रिंडर फलास्टी यह है तो वाई के डिरेक्शन में पार्टी के वलासिटी पहले इंक्रीज करेंगी फिर उपर आके इंक्रीज फिर गट की जिरो तो यह इसी लेवल पैसे घुमता रहाएगा तो इस बॉटम से लेके इस होर्जेंटल के बीचे मोसल त्यानि फाइंट रहाएगा सब्सक्राइब करते हैं पहले एनलसिस करेंगे तो और विच्छे समय ताइब विच्छे से मैं बोल रहा हूँ एक्च्छल में हो क्या रहा हूँ ठीक पिर दिमामार के नीचे से पार्ट के उपर क्यों जाएगा इसाब बता दूंग ओके तो यह हाईट अच्छे है तो पहले मिले उसक्रेंगे अठीकल इसक्रमोशिकले कुर्शिंदगे से चलोशों आपल रहरLoस्टिंग हाँ पीलासित अठीकलासित अअपल्सक्रश मिलाच भिरह apartments अच्छे से टंसों इसाँएग पीस्पी अमनला theosa और ट Daar चाणैन्टी इसांइड है यहां की कानिटिक नर्जी हाफ M इंट भी का स्क्वार कानिटिक नर्जी और इसको मालनो रिफेरेंस लाए तो कानिटिक निए प्रोडिशर जी मालनो जो यहां पिदेखक, माइनस यह, यहां से रड़ ऑमेगा स्क्वेर बनाबर अब दो माइनस टूजींग परिए इंगूलर मॉन्टम कंजर्वेश्न मेंबीशस कि इसलिए क्योंकि पार्ट की जए विडिए बना ऊँगे तो नॉर्मल रियक्शिन ऐसे मृँट सरे और फॉर्स नहीं यह जो एक्सिस है इस एक्सिस के बहुत टॉक कि अपैट से यह एप इसी एक्सिस से पास करेगा और mg एक्सिस के पारल इसले टॉब जोड़ा है इसकम तो इस एक्सिस के एलांग अंग्लर मॉंटम घंजाग रहेगा क्योंकि टॉब जीरो है इनिश्य एंग्लर मॉंटम क्या लिए होगे एम गी के जगर पे आरो मेगा कि एम भी इन्टु आर आरे दूरी बनेगी की वेलास्री पार पिंटको ला है तो एम गी इन्टु आर कि एम एम एक वस्ट यहां पिड़ा पिड़ा इस पोजीशन पे एंग्लर मॉंटम तो मेंगा एम बी वन इंटु यह वाड़ी दूरी दूरी कितनी यह इंग बता सकते है क्यार दिरियास एं जितों कि एक रिए अडर कि बनेगा डुरी स्क्री अरे एच फिर पानेगा रूट आओ you ओपायों कि इससे भीवन की वेलों होली पिटीस ही स्कोंगा अब स्क्वेयर माइनस है अब इस लियोन प्टा करो तो हां प्रेजे करणा स्क्वेयर और अचा ओमेगा इसक्वेयर हो कि से बहुंच जादा है ऊocar Jagman रफट रोकर वाद है कि मृविवन का स्केल्ट है न यह कि युँ ए आर का पावरड़ फॉर राएगा मेंहेंक क्यास क्यायां यह आर स्क्वेर नाassemble स्क्वेयर का होल स्क्वेयर वरेगा मैंनस टूजी अच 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 प्रश्चिन आर उन्हें गूल के दीगे क्वेश्चिन में ओमेगा टू है इस एंगल को ठीटा माल लिया इस एंगल को ठीटा माल लिया है ठीक है तो इसका मैं कहले सकता हूं और स्क्वेर ओमेगा स्क्वेर अगर यह आर है यह ठीटा है तो यह क्या बनेगा आर कॉस्ट बनेगा आर कॉस्ट यहां लिए टो यह है अन्डूर स्कॉस्ट लिए स्क्वेर बननेगा यह ठीक है यह थीटा आर वाफ अलिए तो यह है सब्सक्राइब करने के लिए अब सब्सक्राइब करने के लिए अब इसको इधर बैज़ेंगे तो जीएच बनेगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको आरइ स्क्राइब तो मैं यहां से एक लाइन लिख सकता हूं, पता है क्या है, देखना यहां पर मैं एक लाइन लिख सकता हूं, 10E2 हीटर इस रिक्वस्ट रिस्क्वेर्ट ओमेगा स्क्वेर्ट दिवाइड बाइ 2GH हमने एक कैल्कुलिसन फिर में स्टेक कर दिया हूं क्या है तो यह थीटा अच्छो की question का गया है कि r omega square is greater than g अगर r omega square g से बहुफ जादा है जीकवो मेंसन तो अगर r omega square की वालो g से बहुफ जादा है इसका मतलब यह पूरी value इससे बहुफ ज़दा होगे इसका मतलब 10E2 हीटर गया हूं तो ये ठीटा को लूब बहुत ज़्यादा आना वागी इसको अजलों पता है क्या है यह यहां पर न दीखके यह कुछ ऐसी दिखना चीह ऐसे इस तरीके यह बहुत ही ज़्यादा दीखेगा इसको अजलों यह दूरी इस दोरी इस यही रीडिया से मुझे बताव अगर मैं यहां से द्राओ करो करों यहां से पर्पिंट्र ज्यादा है कि ये यह तेटा बहुत ज्यादा है तो यह अप्रॉक्सिमेट इसी एक्सिस के इस होड़ेंटर लाइन के पास में रहेगा तो टैंटा क्या गुटेंट आएगा देशले यह लेंद लगभग आर बनेगा कि अपान पर पिंद्ट अपान बेस यह है एच कि इस क्वारिंग करते क्या बनाएगा आरी स्क्वार एच स्क्वार बराबर आरी स्क्वार ओमेगा स्क्वार अपान 2 जी एच कि एच कर गया इससे एच की वालू सवाल होंके क्या हुआ है तो जी अगा में अब वालू प्लेस कर दो तूजी कर दो फेटेट एच्वार ओमेगा दिया गया कितना तू मेगा तू है तो तू कैसी वालू इस फाइफ ता अंसर इस फाइफ मिटर तो यह पांच मिटर नीच है आएगा त्यक्वार अक्या कॉश्चन में 20 का में लिंक आपको भेज देंगा बट अभी इसकी अनार्सिस करने बागी हुआ है ठीक है कॉश्चन में 20 के लिंक भ सब्सक्राइब करते हैं तो यह तो कॉमन सेंस की बात करते हैं कि अगर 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 उसी तुम घंते तो सेंट्रिफ्यूगल उपर दिखा थे ऐसे और मेति निचे दिखाते अंगर एकसंत तुम ऐसे दिखाते इसको नीचे तो आना ही था ते अधे लिट रही नीचर अथा उतनी इस पिर बढ़ती फिर एक एसा टाइम आता पता है एक आइसा टाइम आता जहां पहें एन ऐसे दिखता एं जायू जिया जिरीक, शेंट्रिफ्यूग्ल ऐसे दिरीक्ता, कि जसेंट्रिफड समझना मस्किट है जब आधि चो से तप समय जाता है जब आधि जीजी ओमेगा से घुम रहा हूं खुर शे मेंगा स्सोप गोंचील भी ते डिस ने समय connects मुझक जैं घुरी तरहिए सब्सक्राइब करें अब दिखो जब एक्स्टीम पोजिशन पर क्या होगा यह जो एंगल खीटा है न यह भी एंगल खीटा बनेगा तो यह जो एंग का कंपोनेंट है एंगल तो एंगल पॉजिशन पर यह जब पॉरी बालो ज्यूरो जिरो तो कम है तो फिर बढ़ रहा है तो कब तक बढ़ेगा जब तक की करण चलब है पिर जो अगला एक्स्ट्रीम अगला एक्सट्रीम यहां पर तो इस एक्स्ट्रीम पर यह जो एंगे यह है और ठीटा यह हैं मगी इस एक्स्ट्रीम पर यह जो थीटा यह यह एमगी से ज़्यादा आ आए मतलब एंग कॉस्टीटा एमगी से ज़्यादा आए अगर आ गया तो फिर उबड़ जाना अ सबस्क्राइब किना यहां पर बराबर में आएक मैसे वहां पर हो जाएगा यहां पर तो आप रखते लेकिन इस समय एन इंग तो में यहां तरह था अपने भी ज़जाएगा टाम दनीष आप है यहां पर जाएगा तो पार्टिकल का मोसन ऐसे होते हो उसी सेंस में यहां पर फिर उपर उसी सेंस नहीं चाहिए विकॉज आफ इंगलो मॉन्टम का इंदर वेश हो और दूसरा यह कि वेलासिटी का डारक्सम भी तो वही है हमेसा और जेंटल वाला तो उटा कैसे हो जाएग यह बरिफाई कर सकते हो जाओ तो वह तो वैसे ही तुमको समझ आगे यहां पर बराबर है यहां पर यहां पर ज्यादा ही आएगा क्यों क्योंकि थीटा घट रहा ना थीटा घट रहा है तो यहां जब ठीटा घटेगा तो यह बलू बढ़ेगी ती पूरी बैलो इसी अब आप क्या करेंगें क्योंकि आप लिंक से लिख लीजिए तैंक यू